नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह के बारे में। तो मैं आपको बताऊंगा कि डायबिटीज़ क्या है, ये कितने प्रकार की होती है, इसके क्या-क्या symptoms होते हैं और किन होम्योपैथिक दवाओं से हम डायबिटीज़ को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए अंत तक मेरे साथ, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, आज के भागदौड़ भरे जीवन में जिस बीमारी के कारण हमारे शरीर को सबसे ज्यादा खतरा है वो है डायबिटीज यानी कि मधुमेह। बहुत सारे लोग मधुमेह यानी कि डायबिटीज को धीमी मौत भी कहते हैं, और इसका कारण यह है कि जिन लोगों में डायबिटीज डेवलप हो जाती है उनके पूरे शरीर में धीरे-धीरे ये फैलने लगती है और बहुत सारे ऑर्गन्स को डैमेज करके बहुत सारी नई-नई बीमारियां उनके शरीर में प्रोड्यूस करने लगती है। जैसे कि ये किडनी को खराब करती है, लीवर को खराब कर देती है, हमारी आंखों को खराब कर देती है, पैरों में खराबी आने लगती है जिसके कारण पैरों में दर्द होने लगता है, आंखों में डायबिटिक रेटिनोपैथी डेवलप होने लगती है। इसी कारण डायबिटीज को कंट्रोल में रखना बहुत जरूरी है। डायबिटीज का उचित ट्रीटमेंट करना दोस्तों बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों, डायबिटीज आखिर है क्या? हमारी बॉडी में पैंक्रियाज से एक इंसुलिन हार्मोन सीक्रेट होता है जो हमारी बॉडी में ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म करता है, यानी कि ग्लूकोज का डाइजेशन करता है और उसके कारण हमें एनर्जी मिलती है। जब भी कभी हमारी बॉडी में ऐसा होता है कि इंसुलिन का सीक्रेशन या तो होता नहीं है या फिर पूरी तरह से वो ग्लूकोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, तब उस कंडीशन में हमारी ब्लड में शुगर का लेवल जो है यानी कि ग्लूकोज का जो लेवल है वो बढ़ने लगता है और उस कंडीशन को डायबिटीज कहा जाता है। सामान्यतः दोस्तों डायबिटीज जो होती है वो चार प्रकार की होती है, type 1 diabetes, type 2 diabetes, gestational diabetes और अदर स्पेसिफिक कॉजेज के कारण होने वाली डायबिटीज। टाइप 1 जो डायबिटीज होती है दोस्तों, उसमें किसी जेनेटिक इफेक्ट के कारण हमारी बॉडी में जो पैंक्रियास होता है उसके अंदर इंसुलिन का फॉर्मेशन ही नहीं होता है और उससे इंसुलिन का सीक्रेशन नहीं होता है, जिसके कारण जन्मजात हमारी बॉडी में शुगर का जो लेवल है वो बढ़ता है और उस कंडीशन को टाइप 1 डायबिटीज कहा जाता है। टाइप 2 डायबिटीज हमारी अनियंत्रित जीवन शैली के कारण उत्पन्न होती है, हमारे अनियंत्रित खान-पान के उत-, कारण उत्पन्न होती है और इसमें हमारी बॉडी में इंसुलिन के लिए एक रेजिस्टेंस डेवलप होने लगता है, जिसके कारण इंसुलिन ग्लूकोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाता है और ब्लड में ग्लूकोज का लेवल जो है वो बढ़ने लगता है। तो दोस्तों, हम अपनी जीवन शैली में परिवर्तन करके टाइप 2 डायबिटीज मेलाइटस को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा गेस्टेशनल डायबिटीज दोस्तों प्रेग्नेंट महिलाओं में होती है। सामान्यतः जितनी भी महिलाओं में प्रेगनेंसी होती है उनमें 2 से लेकर 10% तक महिलाओं में गेस्टेशनल डायबिटीज देखी जाती है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे छोटे-छोटे कारण होते हैं जिनके कारण बॉडी में डायबिटीज डेवलप होती है, उनको अदर स्पेसिफिक कॉजेज के कारण होने वाली डायबिटीज में लिया जाता है। दोस्तों, डायबिटीज के पेशेंट्स को सबसे ज्यादा जो खतरा होता है, जो सबसे ज्यादा मौत यानी कि सबसे ज्यादा डेथ जिन पेशेंट्स की होती है वो हार्ट अटैक के कारण होती है। तो डायबिटीज़ के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें हार्ट अटैक का खतरा सामान्य व्यक्ति से 50 गुना ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि उनकी जो आर्टरीज होती हैं वो धीरे-धीरे डायबिटीज़ के कारण उनमें टेंशन डेवलप होने लगता है और उसके कारण उन्हें हार्ट अटैक आ जाता है। इसके अलावा हमारी आंखों पर भी डायबिटीज़ का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और आंखों का रेटिना खराब होने लगता है, जिसे डायबिटिक रेटिनोपैथी कहा जाता है। अब हम बात करते हैं डायबिटीज़ के लक्षणों के बारे में, यानी कि इसके symptoms के बारे में कि किन symptoms से हमें पता चल सकता है कि व्यक्ति के शरीर में शुगर का जो लेवल है वो बढ़ रहा है। तो इसके सबसे जो प्रमुख symptoms हैं वो है बार-बार पेशाब लगना, यानी कि बार-बार यूरिन जाना। इसके बाद बहुत ज़्यादा प्यास पेशेंट को लगती है, उसका मुंह लगातार सूखा हुआ रहता है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर चिड़चिड़ापन रहता है, थकान रहती है। शरीर कई बार ऐसा होता है पेशेंट्स में इमेशिएशन डेवलप होने लगता है, यानी कि उस खान पान अच्छा होने के बाद भी उनका शरीर जो है वो दुबला पतला होने लगता है। इसके अलावा बहुत सारे लोगों में नींद ना आना, आंखों की रोशनी कम होते चले जाना, किसी भी जख्म का देर से भरना और उनके शरीर में छोटे-छोटे फोड़े फुंसियां होते रहना और हाथों में, पैरों में और गुप्तांगों में खुजली वाले जख्म हो जाना, ये सारे डायबिटीज के symptoms होते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि हम टाइप टू डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए किन होम्योपैथिक दवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, होम्योपैथिक दवाइयों का टाइप टू डायबिटीज के केसेस में बहुत अच्छा रोल देखा जाता है और शुगर के लेवल्स को कंट्रोल करने में बहुत आसानी होती है। तो इसमें सबसे पहली जो मेडिसिन आती है दोस्तों वो है सेफेलेंड्रा इंडिका। ये एक बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों, हमें इसका मदर टिंचर यूज करना है और इसके मदर टिंचर की पंद्रह पंद्रह बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना है। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनमें डायबिटीज के सारे symptoms देखने को मिलते हैं, जैसे कि बार-बार बाथरूम जाना, बार-बार यूरिन की इच्छा होना, प्यास बहुत ज़्यादा लगना, चक्कर आना और घबराहट होना। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों Syzygium jambolanum. British medical journal में एक रिसर्च प्रकाशित हुआ कुछ समय पहले, उसमें यह बताया गया है कि साइजीजियम जम्बोलैनम का जो लोग यूज करते हैं डायबिटीज के केसेस में उनका ब्लड शुगर लेवल बहुत हद तक कंट्रोल में रहता है। हमें इसका मदर टिंचर यूज करना है। इसके मदर टिंचर की पंद्रह बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना चाहिए। इसके बाद तीसरी मेडिसिन आती है दोस्तों एब्रोमा अगोस्टा। एब्रोमा अगस्टा का भी मदर टिंचर हमें यूज करना है और इसकी पंद्रह पंद्रह बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना चाहिए। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनके मुंह में बहुत ज़्यादा कड़वापन रहता है, मुंह बार-बार सूखता है, उन्हें प्यास बहुत ज़्यादा लगती है और बार-बार उन्हें बाथरूम के लिए जाना पड़ता है, उनके यूरिन की स्पेसिफिक ग्रेविटी बढ़ जाती है। तब उस कंडीशन में हम एब्रोमा एगोस्टा का यूज कर सकते हैं। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों जिमनेमा सिल्वेस्टर। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनमें इमेसिएशन होने लगता है, वजन कम होने लगता है, इरिटेबिलिटी डेवलप होने लगती है, चिड़चिड़ापन आने लगता है। तब उस कंडीशन में हमें जिमनेमा सिल्वेस्टर का मदर टिंचर पंद्रह पंद्रह बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना चाहिए। इसके बाद एक और मदर टिंचर आता है दोस्तों जिसे कहते हैं हेलोनियास डायोइका।
इसमें इस मदर टिंचर का भी 15-15 बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना चाहिए। इसके पेशेंट्स में यूरिन बार बार जाने के साथ साथ यूरिन में शुगर आने लगती है और एल्ब्यूमिन की मात्रा भी बढ़ जाती है। तब उस कंडीशन में हम उन पेशेंट्स को हेलोनियास का मदर टिंचर दे सकते हैं। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों एसिड फॉस। हमें इसे 30 पोटेंसी में यूज करना है। इसकी दो दो बूंद दिन में तीन बार एक चम्मच पानी में मिलाकर पेशेंट्स को दे सकते हैं या फिर डायरेक्ट हम टंग पे भी रख सकते हैं। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनमें डायबिटीज के कारण डेबिलिटी डेवलप होने लगती है, फिजिकल टायर्डनेस रहती है उनको बहुत ज़्यादा और उनकी स्ट्रेंथ में कमी आने लगती है, बहुत ज़्यादा थके हुए रहते हैं वो लोग, फटीग उनमें बहुत ज़्यादा रहती है। तब उस कंडीशन में हमें एसिड फॉस थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंद दिन में तीन बार उन पेशेंट्स को देना चाहिए। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं एक ऐसा कॉम्बिनेशन जिसका उपयोग करके हम ब्लड में शुगर के लेवल को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं और इसमें आपको तीन मदर टिंचर्स लेकर आना है दोस्तों। सबसे पहले साइजीजियम जम्बोलेनम का मदर टिंचर लेकर आना है, उसकी 15-15 बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना है। उसके बाद हमें एक कॉम्बिनेशन तैयार करना है सेफेलेंड्रा इंडिका का और एब्रोमा अगस्टा का। इन दोनों को 30-30 एम एल की मात्रा एक 60 एम एल या 70 एम एल की शीशी में आप उनको इकट्ठा कर लें और उनको अच्छे से शेक कर लें और उसके बाद उसमें से 15-15 बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिलाकर पेशेंट्स को दें। इसके साथ में एसिड फॉस 30 पोटेंसी में दो दो बूंद दिन में तीन बार पेशेंट्स को देना है। इन चारों मेडिसिन के यूज से हम पेशेंट्स में डायबिटीज के यानी कि ब्लड में शुगर के लेवल को बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते हैं और कई मामलों में डायबिटीज यदि शुरुआती अवस्था में है तो उसे पूरी तरह से ठीक भी किया जा सकता है। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में हम बात करेंगे कुछ और नई बीमारियों और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।